ये दोस्तों स्टार्ट करते हैं। कंसिडरेशन अदर देन कैश, ध्यान से सुनिएगा। स्टार्ट करते हैं जरा कंसिडरेशन अदर देन कैश। बहुत बच्चों वाला लॉलीपॉप सा टॉपिक है। कितने बच्चों को ध्यान आ रहा है? दस मिनट में ये वाला टॉपिक निपटा देते हैं। कितने बच्चों को ध्यान आ रहा है कि यार ऐसा टॉपिक हम लोगों ने शेयर्स में किया था? एक बार प्लीज यस लिख दीजिए। कितने बच्चों को ध्यान आ रहा है कि ऐसा टॉपिक हमने शेयर्स में किया था? यस, मी, कुछ भी। ओके नाइस। कितने बच्चों को ध्यान नहीं आ रहा? एक बार नो लिख दीजिए। कितने बच्चों को ध्यान नहीं आ रहा है? इट्स ओके, अगर ध्यान नहीं आ रहा कोई बात नहीं, नो लिख दीजिए। राधे को ध्यान नहीं है जैसे, कोई बात नहीं राधे। झलक को ध्यान नहीं है, कोई बात नहीं। प्रियांशी को ध्यान नहीं, कोई बात नहीं। मैं इसको इसी तरीके से बताऊंगा जिस तरीके से मैंने नॉर्मली बताया था। दोस्तों ध्यान से समझिएगा। मैंने लेट्स से मैंने राम से लैंड खरीदा, मैंने राम से लैंड खरीदा तो डेबिट क्या होगा? उधार पे खरीदा है अभी, डेबिट क्या होगा? राम या लैंड? राम के लिए आर लिख दो, लैंड के लिए एल लिख दो। इतना पता होना चाहिए, क्लास इलेवेंथ के बच्चे को ये चीज पता होती है। डेबिट क्या होगा, राम या लैंड? मैंने राम से लैंड खरीदा, डेबिट क्या होगा, राम या लैंड? मैं अपने हिसाब से एंट्री पास कर रहा हूँ। भाई मैं हैंग तो नहीं हो गया? अब जवाब तो दो भाई। मैंने राम से लैंड खरीदा, एंट्री में डेबिट क्या होगा, राम या लैंड? तेजस्वी आपका सही जवाब है, मुझे नहीं पता बच्चे क्यों जवाब नहीं दे रहे हैं। राम या लैंड? ऑब्वियस सी बात है लैंड यार, ऑब्वियस सी बात है। इतना क्या सोच रहे हो इसमें, इतना इतना क्या सोच रहे थे, कमाल ही कर रहे हो यार। ऑब्वियस सी बात है यार, लैंड डेबिट होगा और राम क्रेडिट होगा। पैंता अभी तो बच्चे कह रहे थे हाँ हाँ सर हमें आता है आता है, तो इलेवेंथ क्लास की एंट्री है भाई, ठीक है। एंट्री क्या होगी, land account debit to Ram account. इसके बाद अगर मैं राम को कैश पे कर रहा हूं तो एंट्री में राम अकाउंट डेबिट टू क्या आएगा? अगर मैं राम को कैश पे कर रहा हूं, एंट्री क्या होगी, Ram account debit to Ram debit, debit छोड़ो क्रेडिट का बताओ। नाइस। अगर मैं राम को चेक पे कर रहा हूं, अगर मैं राम को चेक दे रहा हूं तो राम टू, अगर मैं राम को बिल्स पेएबल दे रहा हूं तो, अगर मैं राम को बिल्स पेएबल दे, नाइस। अगर मैं राम को शेयर्स दे रहा हूं तो, अगर मैं राम को शेयर्स दे रहा हूं तो आ, सब बच्चे से शेयर बोल रहे हैं, मुझे थोड़ा सा अटपटा लग रहा है दोस्तों। नहीं तेजस्वी, इक्विटी सिर्फ shares, exactly Raghav, share capital, exactly share capital. Khushi, Jasmine, Palak, yes share capital आएगा, शेयर नहीं आएगा, शेयर कैपिटल आएगा, इतना आपको पता होना चाहिए। अब मैं अगर राम को शेयर की जगह डिबेंचर दे रहा हूं तो क्रेडिट क्या होगा? अब मैं अगर राम को शेयर की जगह डिबेंचर दे रहा हूं तो क्रेडिट क्या होगा?
बताओ, ऑब्वियस सी बात है, डिबेंचर बोल लो, परसेंटेज डिबेंचर बोल लो, एक ही बात है। तो अब यहाँ पर तीन केसेस बनते हैं हमारे, ध्यान से देखिएगा प्लीज। या तो मैं इशू करता हूँ Debentures को, आपको पता है ना तीन तरीके से इशू कर सकते हैं, या तो पार पे इशू कर सकते हैं, या तो प्रीमियम पे इशू कर सकते हैं, या तो डिस्काउंट पे इशू कर सकते हैं। ठीक है, मैं पार की एंट्री बता रहा हूँ। राम को डिबेंचर दे रहा हूं मैं, एंट्री हुई Ram account debit to percentage debenture, जितना परसेंटेज बोल रखा उतना परसेंटेज डिबेंचर, पैंतालीस लाख पैंतालीस लाख। क्लियर है तो यस लिख दो यार, यहां तक क्लियर है तो यस लिख दो बेटा, एवरीबॉडी क्लियर है तो यस लिख दीजिए please. I need some more yeses. Awesome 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 awesome. उसके बाद बात करते हैं प्रीमियम की, and let us say premium is at the rate 25%। तो पहले एंट्री पास कर लेते हैं। राम को मैं डिबेंचर दे रहा हूं प्रीमियम पे, एंट्री होगी Ram account debit to percentage debenture to securities premium. ठीक है, यहां तक कितने बच्चे मान गए? स्टेप बाय स्टेप चलते अभी कुछ नहीं लिखना, बच्चों वाली चीज है, स्क्रीनशॉट ले लेना इसका। जल्दी बताओ यहां तक कितने बच्चे मान गए, एक बार यस लिख दो। You need to respond more. Yes, awesome. Ram में कितना डेबिट करोगे? राम में कितना डेबिट करोगे बताओ दोस्तों, राम में कितना डेबिट करोगे बताओ एवरीबॉडी। ऑसम, पैंतालीस लाख, नाइस, सही जवाब, पैंतालीस लाख सही जवाब। अब इसमें नंबर ऑफ Debentures का कॉन्सेप्ट आता है। जब भी प्रीमियम या डिस्काउंट हो ना, नंबर ऑफ Debentures का कॉन्सेप्ट आता है, उसका फॉर्मूला होता है amount payable upon issue price. एक मिनट बेटा, ठीक है, उसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है amount payable upon issue price. Amount payable, मुझे राम को कितना अमाउंट पे करना है एक बार दोबारा बताना, मुझे राम को कितना अमाउंट पे करना है एक बार दोबारा बताना दोस्तों, राम को कितना अमाउंट पे करना है मुझे, पैंतालीस लाख अपॉन इशू प्राइस कितना होगा बेटा? डिबेंचर की वैल्यू नहीं दे रखी, डिबेंचर की वैल्यू को हम सौ लेते हैं ऐसे केस में, तो आप बता सकते हैं इशू प्राइस कितना होगा? ओके, एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस। कृषिका अगर आपको आंसर चेंज करना बेटा तो आप कर सकती हैं, बाकी तो बच्चों ने एक सौ पच्चीस ही बोल रहे हैं। ऑसम, एक सौ पच्चीस बिल्कुल सही जवाब, एक सौ पच्चीस बिल्कुल सही जवाब। कोई बच्चा एक्सप्लेन कराना चाहता है ई एक्स पी लिख दो, कोई बच्चा एक्सप्लेन कराना चाहता है ई एक्स पी लिख दो कि यार भाई एक सौ पच्चीस कैसे आया। एनीबॉडी?
भाई सौ रुपए का डिबेंचर पच्चीस परसेंट प्रीमियम है तो इशू प्राइस कितना हुआ? एक सौ पच्चीस। पैंतालीस लाख अपॉन एक सौ पच्चीस कैलकुलेट करोगे आपके पास आएगा थर्टी सिक्स थाउज़ेंड debentures. ठीक है, यहाँ पर आप लिख देंगे thirty six thousand into hundred मतलब छत्तीस lakh, thirty six thousand into twenty five मतलब नाइन लैक्स। अगर समझ आ गया तो प्लीज यस लिख दीजिए। यहाँ तक अगर सब कुछ समझ आ गया तो एक बार प्लीज यस लिख दीजिए दोस्तों। एवरीबॉडी यहाँ तक समझ आ गया तो please I need a yes. Okay okay nice, आगे बढ़ते हैं जरा और मान लेते हैं discount is at the rate ten percent, ten percent discount है, ठीक है। एनओडी के बाद से रिपीट कर, नंबर ऑफ Debentures के बाद से बेटा आयुष्मान नंबर ऑफ Debentures ऐसे किसी सिचुएशन में जब प्रीमियम या डिस्काउंट होता है तो हम लोग नंबर ऑफ Debentures कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो नंबर ऑफ Debentures का फॉर्मूला होता है amount payable upon issue price. Amount payable है मेरे पास पैंतालीस लाख, अपॉन इशू प्राइस है मेरे पास सौ रुपए का डिबेंचर पच्चीस परसेंट के प्रीमियम पे अगर मैं रिडीम इशू कर रहा हूँ तो वो मैंने एक सौ पच्चीस पे इशू किया होगा, डिवाइड बाय एक सौ पच्चीस मेरे पास आ गया छत्तीस हजार डिबेंचर, छत्तीस हजार इंटू सौ, छत्तीस हजार इंटू पच्चीस। Is it clear Ayushman? Understood, awesome, ठीक है। उसके बाद एवरीबॉडी एक चीज और बता दूँ, कई बच्चे क्या करते हैं ना, सिक्योरिटी प्रीमियम में पैंतालीस लाख का पच्चीस परसेंट कैलकुलेट करके डाल देते हैं। क्या वो करेक्ट है या इनकरेक्ट है? करेक्ट के लिए सी लिख दो, इनकरेक्ट के लिए आई लिख दो। क्या वो करेक्ट है या इनकरेक्ट है? पच्चीस लाख का बच्चे पच्चीस परसेंट, फोर्टी फाइव लाख का पच्चीस परसेंट डाल देते हैं। करेक्ट है इनकरेक्ट है? इनकरेक्ट है, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि मुझे पच्चीस परसेंट आर फॉर राम का कैलकुलेट करना है या फिर डी फॉर डिबेंचर का कैलकुलेट करना है। पच्चीस परसेंट मुझे किसका कैलकुलेट करना है, राम का या डिबेंचर का, आर का या डी का? बताओ। पच्चीस परसेंट मुझे किसका कैलकुलेट, मुझे डिबेंचर का कैलकुलेट करना है भाई, तो पैंतालीस लाख का क्यों कैलकुलेट कर रहे हैं? ठीक है, आगे बढ़ते हैं सर, आगे बढ़ते हैं जरा। यार अंश भाई शायद तो डिस्कनेक्ट हो गया था, ये वाली चीज तेरे को क्लियर है? अगर नहीं है तो नो लिख दे, कोई बात नहीं, मैं डिस्काउंट एक्सप्लेन कर दूँगा, फिर एक बार दोबारा तेरे को बता दूँगा। तेरे को क्लियर है भाई यहाँ तक अंश, अंश अरोरा? नहीं है तो नो लिख सकता, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, अंश कह रहा है मैं नहीं जवाब दे रहा आज तेरे को। ठीक है अंश, कोई बात नहीं है, रूठ गया मुझसे। आगे बढ़ते हैं सर। इसके बाद जो एंट्री होगी तीसरे केस में डिस्काउंट वाले में, Ram account debit Discount on issue of debentures account debit to percentage debenture. Ram, discount on issue of debentures to percentage debenture. अब यहाँ पर अब बताइए दोस्तों, राम के सामने कितना लिखूँगा मैं? बताओ एवरीबॉडी, राम के सामने कितना, क्या बोल रहा है राधे, क्या बोल रहा है? राम के सामने कितना लिखूँगा भाई? 45 लाख। भाई क्लियर है राधे? राम के सामने पूछ रहा था यार, ठीक है, तू एक्साइटमेंट एक्साइटमेंट में तू इशू प्राइस बता रहा है, कमाल ही है भाई, ठीक है। अब यहाँ पर डिस्काउंट या प्रीमियम में सीधा सीधा लिख दो या फिर मुझे कुछ कैलकुलेट करना पड़ेगा? सीधा के लिए एस लिख दो, कैलकुलेट के लिए सी लिख दो, सीधा लिख दो या फिर कुछ calculate. Nice, number of debentures मुझे कैलकुलेट करने पड़ेंगे। Number of debentures, amount payable 45 lakh. Everybody what is the issue price? What is the issue price? बताओ बताओ। 90 रुपीज कैलकुलेट करोगे आपके पास 50,000 Debentures आ गए, 50,000 Debentures आ गए। 50,000 इंटू 10 करेंगे तो मेरे पास आ जाएगा 5 लाख, 50,000 इंटू 100 करेंगे तो मेरे पास आ गया 50 लाख। एवरीबॉडी चाहे तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। ये आपके पास पूरा का पूरा कंसिडरेशन अदर देन कैश है, बहुत सिंपल सी, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड सा केस, ठीक है। पार है तो कोई दिक्कत नहीं है, प्रीमियम या डिस्काउंट में नंबर ऑफ Debentures मुझे कैलकुलेट करना है। अच्छा, कल 8 से 9 में एक बच्चा मुझसे पूछ रहा कि सर ये और ये जो आपने कैलकुलेट किया है ये हमारा रफ वर्क है क्या? जल्दी बताइए, क्या ये मेरा रफ वर्क है? यस और नो। ये जो हमने कैलकुलेट किया है क्या ये मेरा रफ वर्क है? नहीं दोस्तों, इसको आप नरेशन वगैरह में आप लोग इसको कैलकुलेट करके दिखाएँगे, ठीक है। तो मैं अब आपके सामने रख रहा हूँ एक क्वेश्चन, ठीक है। अब मैं आप लोगों के सामने रख रहा हूँ एक क्वेश्चन, प्लीज जरा ध्यान से समझिएगा, बहुत सिंपल सा केस है। Let us say you bought, you bought machinery from Sonu rupees 22 lakh. आपने सोनू से मशीनरी खरीद लिया 22 लाख का, paid half through cheque, balance through issue, issue of 9% debenture at 10% premium. Debenture की वैल्यू 100 रुपए है, नहीं दे रखी होती तो भी आप यही मानते। दोस्तों क्वेश्चन वोश्चन मत लिखो।
सीधा एंट्री पास कर दो, दो भी कर सकते हैं, तीन भी कर सकते हैं, जल्दी से कर दो दोस्तों एंट्री पास। कम ऑन बेटा, शाबाश, बहुत सिंपल सा केस है। आरुषि नहीं आई, दो, चार, तीन, चार। कम ऑन दोस्तों, जल्दी से करिए, शाबाश। अंश, अगर भाई तू मेरी आवाज सुन पा रहा है तो एक बार प्लीज यस बोल दे। ठीक है अंश, अंश तू शायद डिस्कनेक्ट हो गया था बेटा, अ, तू तुझे ये, अ, प्रीमियम डिस्काउंट सब समझ आ गया अच्छे से? Very good Palak, very good Saumya, very good Ayushman, very good Krishika, very good Rashi, very good Naman, very good Diksha, nice है यार, nice speed, very good Shreya, very good Nancy, Ayu, uh, Anushka, Khushi, Somi, nice है यार, जल्दी खत्म करो, जल्दी खत्म करो, दो चार बच्चे और तो बाकी एक बार मैं इस टॉपिक की रिकॉर्डिंग देखा, हाँ डू, डू जरूर देखियो यार, डू वॉच इट, नाइस है यार, जल्दी करो बेटा, शाबाश। ठीक है, ओके जी, बहुत सिंपल सी बात है, आपने मशीनरी खरीदी, मशीनरी टू सोनू बाईस लाख, बाईस लाख, सेकेंड एंट्री, आधा पैसा आपने सोनू को चेक के थ्रू पे कर दिया, सोनू टू बैंक ग्यारह लाख, ग्यारह लाख, और बचे हुए पैसे आपने उसको Debentures के थ्रू पे कर दी, Sonu to percentage debenture, basically nine दे रखा है आपको क्वेश्चन में, ये रहा नाइन परसेंट डिबेंचर दे रखा है, तो you must write nine percent debenture, securities premium, बचा हुआ ग्यारह lakh, amount payable upon issue price, amount payable ग्यारह लाख, इश्यू प्राइस एक सौ दस, कैलकुलेट करिएगा टेन लैक्स एंड वन लाख। एक मिनट, एक मिनट, मी मी मत लिखना, पहले क्वेश्चन सुन लो मैं क्या बोल रहा हूँ। कितने बच्चों का गलत था या इनकम्प्लीट था और वो समझ गए, मी लिख दीजिए। कितनों का गलत था या वो इनकम्प्लीट थे और अब वो समझ गए, मी लिख दीजिए।
ओके, अगर, अगर आपका इनकम्प्लीट था तो दोस्तों स्पीड के ऊपर काम करो, गलत था उसके लिए मैं कुछ नहीं बोलूँगा, गलत था समझ गए, अच्छी बात है, और क्या। ठीक है, Vaibhav, Anushka, Raghav, Jhalak, Jasmine, Risha and Riya, nice है यार, आई बिलीव आप लोग समझ गए हैं, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। कितने बच्चे कह रहे हैं भाई इसको एक्सप्लेन कर दे जरा, इसमें से कोई सा भी एक पॉइंट, कितने बच्चे कह रहे हैं एक्सप्लेन ई एक्स पी लिख दीजिए, आपको पता है मैं एक्सप्लेन कर दूँगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बस यहाँ पर अगर नंबर ऑफ Debentures मुझे कैलकुलेट करके दिखाना है, अमाउंट पेबल मेरे पास 11 लाख है, क्योंकि 22 लाख में से 11 मैं पहले से पे कर चुका हूँ, तो बच गए मेरे पास 11 लाख। अपॉन इशू प्राइस एक सौ दस रुपए कैलकुलेट करोगे शायद मेरे पास 10,000 Debentures आएँगे और उसको यहाँ पर यहाँ पर लगाओगे तो आपका काम हो जाएगा। एंड आई बिलीव बाकी सारे के सारे बच्चे एकदम सही हैं। दैट्स ऑसम, बहुत आसान सा केस था। आइए दोस्तों खेल को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं और समझते हैं जरा कॉन्सेप्ट बिजनेस एक्विजिशन का। बिजनेस एक्विजिशन दोस्तों, ये बिजनेस को खरीदने का आजकल नहीं, पिछले 10 साल से बहुत बड़ा ट्रेंड चल रहा है कि भाई कुछ काम धंधा नहीं है, दूसरा बिजनेस खरीद लो। बहुत सारे आजकल तो टन्स ऑफ एग्जाम्पल्स है, और आजकल तो ऐसे एग्जाम्पल्स है जो बच्चे मुझे बताते हैं, मैं बच्चों को नहीं बताता, बच्चे मुझे बताते हैं, ठीक है, क्योंकि भाई बिजनेस अवेयरनेस काफी है आजकल के बच्चों में, ठीक है। तो मैं आपको कुछ एग्जाम्पल देता हूँ जो मुझे पता है, जैसे, अ, फेसबुक ने खरीदा है इंस्टाग्राम को और व्हाट्सएप वगैरह को खरीदा है। उसके अलावा मैं अगर आपको बताऊँ, अ, उसने, अ, मतलब टाटा ने भी, यार एक और दिमाग में था, जो आप रिलेट कर सकते हो, फ्लिपकार्ट ने, आपको पता है फ्लिपकार्ट ने मिंत्रा को खरीद रखा है, ये पता है तो यस लिख दो। फ्लिपकार्ट ने मिंत्रा को खरीद रखा है, किसी को आइडिया है? फ्लिपकार्ट ने मिंत्रा को, तीन चार बच्चों को, रिलायंस ने, एग्जैक्टली रिलायंस ने हैमले को खरीद रखा है। फे, नहीं, फेसबुक ने मेटा को खरीदा नहीं है बेटा, फेसबुक ने अपने आप को रीब्रांड कर दिया और मेटा कर दिया। जैसे हमने प्रीमियर ने CommerceWaale कर दिया ना अपने आप को, ऐसे फेसबुक ने मेटा कर दिया है। तो आयुष्मान मेटा को खरीदा नहीं है बेटा, मेटा उसने अपने आप को रीब्रांड करा है मेटा, ठीक है। तो मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ, मैं आपको एक, एक, जैसे मैं बाईजूस की बात करता हूँ, बाईजूस तो भाई साहब हर महीने कुछ ना कुछ खरीद लेता है। उसने आकाश खरीद लिया, व्हाइट हैट जूनियर खरीद लिया, टॉपर्स खरीद लिया, वेदांतु खरीद लिया, एक्स्ट्रा मार्क्स खरीद लिया, तो वो तो भैया शॉपिंग करने निकलता है। जैसे तुम लोग शॉपिंग नहीं करते स्पार में या बिग बाजार में जाके भाई सामान खरीद लो, भर लो, केचप डाल लेते हैं, ये डाल लेते हैं, ठीक है। अच्छा, ओ उस सेंस में आयुष्मान, हाँ हाँ, कूल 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 यार, ठीक है। आ, तो ऐसे वो ना खरीदता रहता है, ठीक है। तो भाई उनको खरीदने दो, कोई बात नहीं, हम लोग जो है उसकी अकाउंटिंग सीख लेते हैं, उसकी अकाउंटिंग कैसे करते हैं, ठीक है। ध्यान से समझिएगा जरा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको किसी को, किसी के बिजनेस को एक्वायर करना है।
तो आपकी अकाउंटिंग क्या होगी, ध्यान से समझिएगा। मान लेते हैं बिजनेस में हमारे पास एसेट्स हैं ट्वेंटी लैक्स के और हमारे पास लाइबिलिटीज हैं फाइव लैक्स की। तो यार एक बात बताओ, ये कोई दूसरा बिजनेस है और आप इसको खरीदना चाहते हो, क्या आप बता सकते हो इस बिजनेस की वर्थ क्या है? जल्दी बताइए दोस्तों, इस बिजनेस की वर्थ क्या है? What is the worth of this business? What is the value of this business? Can I have some answers please? Excellent answer, पंद्रह लाख, पंद्रह lakh, excellent answer, excellent answer, पंद्रह लाख, एक्सीलेंट आंसर। ठीक है, अब इस बिजनेस का जो मालिक है ना, वो इस बिजनेस को तीन वैल्यू पे बेच सकता है। या तो वो बेचेगा आपको फिफ्टीन लाख में, या तो वो बेचेगा फिफ्टीन लाख से मोर में, या तो वो बेचेगा फिफ्टीन लाख से लेस में। इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। कई बच्चे कहते हैं सर हो सकता है जीरो में बेच दे। ओ भाई जीरो भी तो यार पंद्रह लाख से कम ही हुआ ना, ठीक है। तो या तो बेचेगा पंद्रह लाख पे, या तो बेचेगा पंद्रह लाख से ज्यादा पे, या तो बेचेगा पंद्रह लाख से कम पे। मैं एक रैंडम फिगर भी डाल देता हूं ताकि थोड़ी सी क्लैरिटी रहे। मान लेते हैं पंद्रह लाख से ज्यादा मतलब सोलह लाख, और यहाँ पे लेस दे रखा है तो साढ़े चौदह lakh. Now listen to me very carefully दोस्तों, आइए जरा हम लोग अब इसकी जर्नल एंट्री पास करते हैं। किस सिंक से, ब्लू से करते हैं, ठीक है, इसकी जर्नल एंट्री पास करते हैं। आप जब किसी बिजनेस को खरीद रहे हो तो आप सारे के सारे एसेट्स को एक्वायर कर रहे हो, तो ऑब्वियसली सारे के सारे एसेट्स को आप डेबिट करोगे, क्रेडिट करोगे। ऑब्वियसली आप उस बिजनेस को खरीद रहे हो, सारे के सारे एसेट्स को डेबिट करोगे, क्रेडिट करोगे। एवरीबॉडी, उस बिजनेस को आप खरीद रहे हैं। Can I have some answers please? Excellent answer. Assets को आप लोग डेबिट करेंगे बीस लाख रुपए का, सारी की सारी लाइबिलिटीज को आप लोग क्रेडिट कर देंगे पांच लाख रुपए से। उसके बाद आपको फिलहाल मिस्टर एक्स को, मान लेते हैं ये बिजनेस जो है ना वो एक्स लिमिटेड का है, आपको मिस्टर एक्स को कितने पे करने हैं फिलहाल, जल्दी बताइए, आपको मिस्टर एक्स को कितने पे करने हैं फिलहाल, जल्दी बताओ एवरीबॉडी। पंद्रह लाख, राइट। यार एक पंद्रह लाख मैंने यहां पर लिखा है जिसको मैं वन से रिप्रेजेंट कर रहा हूं, एक पंद्रह लाख को मैं टू से रिप्रेजेंट कर रहा हूं। एक पंद्रह लाख के में मैंने वन लिखा है, एक पंद्रह लाख में मैंने टू लिखा है। क्या आप बता सकते हो यहां पर जो आपने पंद्रह लाख बोला है वो वन वाला है कि टू वाला है? बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन मेरे लिए। Excellent answer, excellent answer. To X limited पंद्रह लाख, बड़ा स्मार्ट हो यार आप लोग। टू एक्स लिमिटेड पंद्रह लाख, ठीक है। ये मैंने सिर्फ बिजनेस के परचेज की एंट्री करी हुई है यार, इसके बाद भी एंट्री होगी।
कि आप एक्स लिमिटेड को कैश दे रहे हो, Debentures दे रहे हो, शेयर्स दे रहे हो, बिल्स पेबल दे रहे हो, क्या दे रहे हो, इसके बाद भी एंट्री होगी। मैं आपको इसके बाद की एंट्री नहीं सिखा रहा, मैं आपको सिर्फ फिलहाल एक्विजिशन की एंट्री सिखा रहा हूं। समझ गए तो यस लिख दो। मैं आपको सिर्फ एक्विजिशन की एंट्री सिखा रहा हूं कि बिजनेस को एक्वायर करने की एंट्री क्या होती है। इसके बाद आपने उसको हो सकता है आधे शेयर्स दे दिए, आधे Debentures दे दिए, एंट्री क्या होगी? X limited to percentage debenture to share capital, पंद्रह लाख, साढ़े सात लाख, साढ़े सात लाख। ये वाली एंट्री हम लोग ऊपर पढ़ चुके हैं, मैं इसकी एंट्री फिलहाल आपको नहीं बता रहा, मैं आपको सिर्फ एक्विजिशन की एंट्री बता रहा हूं। I believe this is clear. या थोड़ा सा एनालिसिस करते हैं। मेरे हिसाब से बिजनेस की वैल्यू क्या है? अच्छा, ए, एक, एक, एक मिनट रुको, एक मिनट रुको, एक मिनट रुको। मेरे हिसाब से बिजनेस की वैल्यू पंद्रह लाख है और मैं बंदे को भी पंद्रह लाख दे रहा हूं, ठीक है। तो आप बताइए क्या इस बिजनेस में कोई प्रॉफिट या लॉस हुआ? इस ट्रांजैक्शन में मुझे कोई प्रॉफिट या लॉस हुआ? क्या इस ट्रांजैक्शन में मुझे कोई प्रॉफिट या लॉस हुआ? नहीं हुआ। एक्सेलेंट आंसर। केस टू पे चलते हैं। केस टू पे भी सारे के सारे एसेट्स को आप डेबिट करेंगे बीस लाख रुपए के, सारी की सारी लाइबिलिटीज को आप क्रेडिट करेंगे फाइव लाख रुपीस में, और आपने एक्स लिमिटेड को क्रेडिट कर दिया है सिक्सटीन लैक्स में। अगर यहां तक सारी चीजें क्लियर है तो यस लिख दो एक और बार। यहां तक सारी चीजें क्लियर है तो यस लिख दो। इसके बाद की गेम आगे बढ़ाते हैं जरा। Okay, awesome. I am using black ink now. Now listen to me very carefully. आपके हिसाब, अब मैं एक समझाऊंगा भी रटवाऊंगा भी, पहले मैं समझा रहा हूं। आपके हिसाब से बिजनेस की कीमत कितनी? आपके हिसाब से बिजनेस की कीमत कितनी? एग्जैक्टली नमन, सही जवाब। बताओ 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 कितना? पंद्रह लाख। लेकिन आप कितना पे कर रहे हैं? लेकिन आप कितना पे कर रहे हैं? तो एक लाख आप एक्स्ट्रा किस चीज के कारण पे कर रहे हैं? क्यों पे कर रहे हो भाई? तो फ्री का पैसा आ रहा है, क्यों पे कर रहे हो? एक्सीलेंट आंसर, गुडविल डेबिट हो जाएगा एक लाख रुपए से। आपके पास रीजंस होने चाहिए। अगर किसी बच्चे को रटना है, देखो साहब वो भी अब बड़ा आसान है। डेबिट में था बीस लाख, क्रेडिट में था इक्कीस लाख, डेबिट में बैलेंस बचा हुआ है एक लाख का, मैं यहां पर डाल दूंगा एक लाख। रटना है आप रट भी सकते हो, मुझे पर्सनली कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं नहीं चाहता बेटा कि आप लोग इसको रटो, आप लोग समझो कॉन्सेप्ट को, ठीक है। अगर मेरा क्रेडिट ज्यादा है तो मेरे पास गुडविल बच गया। बात करते हैं तीसरे वाले केस की, प्लीज जरा ध्यान से देखिएगा। हमारे पास सारे के सारे एसेट्स हमने एक्वायर कर लिए बीस लाख के, टू सारी की सारी लाइबिलिटीज हमने पे ऑफ कर दी है पांच लाख की, टू एक्स लिमिटेड। और इस बार एक्स लिमिटेड में कितना लिखूंगा मैं, जल्दी बताइए दोस्तों, इस बार एक्स लिमिटेड में हम कितना लिखेंगे?
बताओ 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 बताओ। एल मतलब 14.5 lakhs, nice, awesome, 14.5 lakhs, nice. Business की वैल्यू है 15 लाख, मैं पे कर रहा हूं साढ़े चौदह लाख, मुझे एक टाइप का प्रॉफिट हुआ है कि लॉस हुआ है? पी या एल, मुझे एक टाइप का प्रॉफिट हुआ है कि लॉस हुआ है? जल्दी बताओ दोस्तों, जल्दी बताओ। प्रॉफिट हुआ है यार, ये कैपिटल गेन है या रेवेन्यू गेन है? कैपिटल गेन के लिए सी लिखिए, रेवेन्यू गेन के लिए आर लिखिए। एक टाइप का कैपिटल गेन है, रेवेन्यू गेन है, कैपिटल गेन है, क्योंकि रेवेन्यू गेन का मतलब क्या होता है, जो आपके नॉर्मल कोर्स ऑफ एक्टिविटीज की बात होती है, किसी का बिजनेस खरीदना कोई नॉर्मल कोर्स ऑफ एक्टिविटी की बात नहीं है, तो इसलिए ये मेरा क्या है, मेरा कैपिटल गेन है, इसलिए हम लोग इसको यहाँ पर डालेंगे कैपिटल रिजर्व के नाम से बचे हुए पचास हजार रुपए। और अगर किसी को रटना है साहब, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अगर मेरा डेबिट ज्यादा है और क्रेडिट कम है तो बचा हुआ पैसा ट्रांसफर हो जाता है कैपिटल रिजर्व्स अकाउंट में। आई बिलीव दोस्तों यहाँ तक कोई दिक्कत परेशानी समस्या वाली बात नहीं है। एवरीबॉडी एक बार और, एक बार और, अगर डेबिट में बैलेंस बच रहा है तो किस नाम से आएगा? अगर डेबिट में बैलेंस बच रहा है तो किस नाम से आएगा? जीडब्ल्यू या सीआर, मतलब जी या सी भी लिख सकते हो। एक्सेलेंट आंसर, गुडविल के नाम से। बोलो भाई, गुडविल के नाम से। और अगर क्रेडिट में बैलेंस बच रहा है, जैसे इस केस में क्रेडिट में बैलेंस बच रहा है ना, क्रेडिट में बैलेंस बच रहा है तो किस नाम से आएगा दोस्तों? कैपिटल रिजर्व के नाम से आएगा। एक्सेलेंट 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 आंसर। भाइयों बहनों, क्या मैं मान सकता हूं यहां तक कि सारी चीजें कंसिडरेशन अदर देन कैश पूरा का पूरा क्लियर है? यस और no everybody? Consideration other than cash पूरा का पूरा क्लियर है? यस और नो एवरीबॉडी? पक्का श्योर? अच्छा यार एक बात बताओ, क्या इनके बाद भी एंट्रीज होंगी? क्या इनके बाद भी एंट्रीज होंगी? जल्दी बताओ, यस और नो। यस, इनके बाद भी एंट्रीज होंगी। इनके बाद वही प्री पार पे हो सकता है, प्रीमियम पे हो सकता है, डिस्काउंट पे हो सकता है, बहुत चीजें हो सकती हैं। ओके जी, आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, जरा बात करते हैं Collateral Securities की। बात करते हैं जरा Collateral Securities की, ठीक है। तो मुझे Collateral Securities के लिए, मुझे Collateral Securities के लिए एक वॉलंटियर चाहिए, ठीक है। आ, तो कौन मेरे साथ फिलहाल बात करेगा Collateral Securities के लिए? मुझे वॉलंटियर चाहिए, कौन मेरे साथ? नहीं छोड़ो छोड़ो, कोई बात नहीं, मैं ही बता देता हूँ, बात करने वाला ना टाइम बचा नहीं है फिलहाल, मैं, मैं ही बता देता हूँ, सुनिए ध्यान से, ठीक है दोस्तों। कॉन्सेप्ट समझना, एंट्री की अगर बात करी जाए तो मैं आपको दो मिनट में एंट्री रटवा सकता हूँ, दो मिनट में, मुझे दो मिनट भी लगेंगे, ठीक है, लेकिन मुझे आपको कॉन्सेप्ट देना है, प्लीज कॉन्सेप्ट समझिएगा, ठीक है। होता क्या है, ये एक इंसान है और ये एक बैंक है। इंसान बैंक में गया और बैंक से जाके बोलता है कि भाई साहब मुझे लोन चाहिए, क्या बैंक उसको ऐसे ही लोन दे देगा? यस और नो?
क्या बैंक उसे ऐसी लोन दे देगा? यस और नो नहीं। बैंक सारी, नहीं। बैंक सारी की सारी चेकिंग करेगा कि क्या वो इनकम कमाता है, नहीं कमाता, क्या वो जेन्युइन बंदा है, नहीं है। ये सब देखने के बाद बैंक कहेगा, ठीक है यार, हम आपको लोन देने को तैयार हैं, दस लाख का लोन है, हम आपको लोन देने को तैयार है। अब इस बंदे को जैसे ही लोन मिलना तैयार हो जाता है, अब बैंक बोलता है कि यार क्या गारंटी है कि तू मुझे पैसे वापस दे देगा? ये कहता है कि यार पक्का मैं पैसे वापस दे दूँगा तो बैंक कहता है ना ना ना, पक्के के बेसिस पे मैं नहीं कर सकता, मुझे तेरे घर के पेपर्स चाहिए, मुझे तेरे घर के पेपर्स रखूँगा मैं, और मैं भाई वो एक टाइप की गारंटी होगी, और उसी के बाद मैं तेरे को दस लाख रुपए दूँगा। यहाँ तक सब कुछ क्लियर है? यस लिख दो। मैं तू मुझे घर के पेपर्स दे तब मैं तेरे को दस लाख रुपए दे दूँगा, ठीक है, कि भाई अगर तूने पे वे ना किया तो मैं तेरे घर बेचकर मैं अपने पैसे रिकवर कर लूँगा। नाइस। अब जैसे ही इसने घर के पेपर्स दे दिए, अब भी बैंक कह रहा है कि यार ये भी तो हो सकता है कि तेरा घर जो है वो दस लाख का ना बिके। तो अब ये बंदा कहता है कि भाई तो मैं क्या करूँ, तो ध्यान से सुनना। बैंक अब बोलता है कि यार तू अब एक मुझे Collateral Security बना कर दे दे। अब Collateral Security क्या होता है, ध्यान से समझना और फालतू में विवादित मत होना, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। अगर मैं रेड इंक यूज कर रहा हूँ, अगर ये इंसान पैसे ना पे कर पाए, यार आयुष्मान मैंने आपको अभी क्या कहा था बेटा, अभी अभी रुक जा, अभी रुक जा, ये टॉपिक ऐसा है बिल्कुल थियोरेटिकल रद्दर टॉपिक है, तभी मैं कहता हूँ मैं दो मिनट में रटवा के समझा सकता हूँ, लेकिन मैं प्लीज मैं कुछ ट्राई कर रहा हूँ, उसको एक बार मैं सब कुछ बता दूँगा। हाँ मैं इसको अगर कोलेटरल बोल दूँगा ना यार तो फिर सारा गेम ही खत्म हो जाएगा, ठीक है, तो रुक जा। इन रियल लाइफ इसको कोलेटरल भी बोलते हैं, लेकिन मैं Collateral Security से अलग कॉन्सेप्ट समझा रहा हूँ, ठीक है, तो समझ लो। अगर ये बंदा पैसे ना पे कर पाए और अगर घर ना बिक पाए उस वैल्यू पे, तो ये जो Collateral Securities है बेसिकली जो फिलहाल डेड सिक्योरिटीज है, ये मेरी एक्टिव हो जाएँगी। ये जो डेड सिक्योरिटीज हैं ये एक्टिव हो जाएँगी। किसी को कुछ समझ नहीं आया मुझे पता है, लेकिन अब फॉलो करना जो मैं आपको बता रहा हूँ, यूजिंग ग्रीन इंक राइट now.
इस बंदे को लोन चाहिए, यस और नो? जल्दी बताओ। इस बंदे को लोन चाहिए, यस और नो? बस रिप्लाई करते रहो, सब कुछ समझ आ जाएगा। यस। बैंक सबसे पहले एज अ सिक्योरिटी क्या लेगा? मतलब पेपर्स के लिए पी लिख दो बस। बैंक सबसे पहली बात एज सिक्योरिटी क्या लेगा? घर के पेपर लेगा। बैंक को इनसिक्योरिटी होगी कि यार अगर घर जो है वो नहीं बिक पाए, हो सकते नहीं हो सकती, यस और नो? हो सकती है। तो वो इस बंदे को कहेगा कि भैया तू मुझे Collateral Securities दे दे। Collateral Securities का मतलब ऐसी सिक्योरिटीज जो फिलहाल डेड हैं, लेकिन अगर तू पैसे ना दे पाए और तेरा घर बिककर पैसे ना मिल पाए तो ये डेड सिक्योरिटीज एक्टिव हो जाएँगी। मतलब लोन लिया है दस लाख का, बंदे ने पे कर दिए हैं एक लाख, कितने रुपए बचे, कितने का लोन बचा? बंदे ने एक लाख पे कर दिया, कितने का लोन बचा? नौ लाख का लोन बच गया। घर बिक गया छह लाख का, कितने का लोन बच गया? घर बिक गया छह लाख का, कितने का लोन बच गया? तीन लाख रुपए का। तो ये जो Collateral Securities हैं ये एक्टिव हो जाएँगी और कितने की, कितने के Debentures बन जाएँगे बताओ? फ्लो के साथ चलो, तीन लाख के Debentures बन जाएँगे। एक्सेलेंट आंसर, एक्सेलेंट आंसर। अगर आप लोगों ने कभी मतलब घर वालों ने लोन वगैरह कभी लिया है तो आपको पता होगा शायद कि अरे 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 क्या हो गया, एक मिनट भाई, ठीक है, घर वालों ने लोन वगैरह कभी लिया है तो आपको पता होगा कि ये जो पेपर्स वगैरह जो देते हैं ना, इसको भी कोलेट्रल कहते हैं, ठीक है। लेकिन मैं अभी कोलेट्रल की बात नहीं कर रहा, मैं Collateral Securities की बात कर रहा हूँ, ठीक है आयुष्मान भाई, इसीलिए मैं इन दोनों वर्ड्स को मैं कंफ्यूज नहीं करना चाह रहा था, ठीक है। गलती मैंने कल ऑफलाइन में करी थी, चार से पांच वाले बैच में बच्चे हो गए कंफ्यूज कि सर कोलेट्रल Collateral Security एक ही तो बात है, नहीं भाई अलग बात। Everybody, uh, Ayushman got it, collateral Collateral Securities अलग बात होती है, ठीक है भाई, यस तो बोल दे, ओके शायद यस ही होगा, ओके जी। उसके बाद अब एक बात समझो, अगर मैंने एक भी पैसे पे ना करे और मैंने जो घर के पेपर्स रखे हैं ना, ये मैंने फ्रॉड पेपर्स रखे थे, ठीक है, तो घर भी कुछ भी नहीं बिका, तो बताओ अब ये जो डेड सिक्योरिटीज है इसकी कितनी वैल्यू हो जाएगी? ये जो डेड Debentures है इनकी कितनी वैल्यू हो जाएगी? अबे नौ लाख कहाँ से होगी भैया, दस लाख होगी ना, दस लाख होगी। मैं पे भी नहीं करा, घर भी नहीं बिका, तो ये कितने का बन जाएगा? दस लाख का बन जाएगा, ठीक है। बहुत सिंपल सी बात। Is it clear everybody? एक बार यस बोल दो। Is it clear everybody? Concept क्या है एवरीवन? यप, नाइस। आइए जरा एंट्री समझते हैं। बैंक से लोन लिया।
Bank to bank loan दस लाख, यस और नो? बैंक से लोन लिया, bank to bank loan, yes और नो? बताओ एवरीबॉडी। बैंक से लोन लिया, bank to bank loan, yes और नो? यस, नाइस। चाहे मैंने डेड ही, अ, मैं हाईलाइटर का यूज कर रहा हूं दोस्तों, मैं ब्लू हाईलाइटर का यूज कर रहा हूं, चाहे मैंने डेड सिक्योरिटीज ही दिए हैं, लेकिन क्या मैं Debentures इशू कर रहा हूं? चाहे डेड ही है, क्या मैं Debentures इशू कर रहा हूं फिलहाल? यस और नो बताओ। चाहे डेड ही है, इशू कर रहा हूं, यस, और डिबेंचर इशू कर रहा हूं, तो क्या परसेंटेज डिबेंचर दस लाख से क्रेडिट होगा? डिबेंचर इशू कर रहा हूं, क्या क्रेडिट होगा? यस और नो बताओ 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 एवरीबॉडी। यस, ठीक है, प्लीज फोकस करो यार, फोकस करो एवरीबॉडी, फोकस करो। सवाल है कि डेबिट क्या होगा, सवाल है कि डेबिट क्या होगा। अगर आप लोगों ने स्कूल में से पढ़ रखा है तो प्लीज अभी मत बोलिएगा, बाकी अगर किसी को आइडिया नहीं है वो एक बार को जवाब दो कि आपके हिसाब से क्या होना चाहिए। डेबिट में आपको कुछ भी समझ नहीं आ रहा, दस लाख का डेबिट क्या होगा? दो चीजें आती है बच्चों के दिमाग में, या तो आता है बैंक, या तो आता है बैंक लोन, या तो Collateral Securities, ये तीन चीजें आती हैं। चलो ठीक है, जैसे राधे और आयुष्मान ने कोलेटरल बोला, मेरी बात सुनो, बैंक नहीं आ सकता क्योंकि पैसा तो पहले से ही आ गया, लोन डेबिट नहीं हो सकता, लोन डेबिट का मतलब आप लोन को खत्म कर रहे हो, Collateral Securities कुछ भी नहीं होता, ना एसेट है ना लायबिलिटी, कुछ भी नहीं है। हाँ जी सुनिए एवरीबॉडी, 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 जब भी आपको कुछ समझ नहीं आता तो आप लोग क्या डेबिट क्या लिखते हैं, जल्दी बताओ कौन सा अकाउंट लिखते हैं? जब भी आपको कुछ भी समझ नहीं आता आप एग्जैक्टली बोलो बोलो एवरीबॉडी, सस्पेंस लिखते हैं। And this suspense is related to debentures, right? This suspense is related to debentures, right? जल्दी बताओ यस और no? This suspense is related to debenture, तो यहां पर हम लिखेंगे debenture suspense. Is it clear everybody? Is it clear everybody? Debenture suspense to percentage debenture. Is it clear everybody? Debenture suspense to percentage clear debenture. Clear है? यप। अच्छा यार एक बात बताओ, एक आखिरी बात पूछता हूं जरा मैं आपसे, एवरीबॉडी ध्यान सुनना, एक आखिरी बात पूछता हूं। हमने बैंक से कितने का लोन लिया था? हमने बैंक से कितने का लोन लिया था? दस लाख का। क्या बैंक वाला मुझसे दस लाख से ज्यादा के Collateral सिक्योरिटी मंगवा सकता है?
क्या बैंक वाला मुझसे 10 लाख से ज्यादा के कोलेटरल सिक्योरिटी मंगवा सकता है? बिल्कुल मंगवा सकता है, क्या बात है। बाकी सब में ऑफलाइन ऑनलाइन हर जगह बच्चों ने नो बोला था, आपका बैच यस बोल रहा है, यस बिल्कुल मंगवा सकता है। देखिए इसका रीजन क्या है, मेरी बात सुनिए, समझिएगा जरा। ये मैंने अपने सर से पूछा था और सर ने मेरे बोल दिया था कि तू रहने दे अभी, अभी रुक जा तू। और फिर जब बै-, जब, अ, वो खत्म हुआ था, जब पीरियड खत्म हुआ था स्कूल में, तो उन्होंने कहा था कि तू को-, अ, वहां पर आ स्टाफ रूम में, और उन्होंने मुझे स्टाफ रूम में समझाया। मैंने कहा सर आपने वहां पर क्यों नहीं समझाया? सर ने कहा कि भाई यह, ये ना हर बच्चा समझ नहीं पाता, तो अब तूने पूछा तो मैं तेरे को समझा रहा हूँ, लेकिन आप लोगों ने पूछा नहीं, लेकिन मैं आपसे समझा रहा हूँ। इससे ज्यादा के में भी ले सकते हैं, लेट्स से उसने 12 लाख का कोलेटरल ले लिया, ज्यादा भी हो सकता है। रीजन क्या है ध्यान से सुनिएगा। मार्जिन रिकॉर्ड, एग्जैक्टली पलक, ये भी एक पॉइंट है यार। एक बात बताओ, आपने 10 लाख का लोन ले लिया और मान लेते हैं आपने आज तक इंटरेस्ट ही पे नहीं करा, कुछ पैसे पे नहीं करे, तो क्या इसके ऊपर इंटरेस्ट एड ऑन होता रहेगा? यस और नो? क्या इसके ऊपर इंटरेस्ट एड ऑन होता रहेगा? तो इसलिए वो एक छोटा सा मार्जिन भी रखते हैं और वो आपको 12 लाख का, 13 लाख का अपने मन के हिसाब से वो आपको Debentures, अ, Collateral Debentures के लिए बोल सकते हैं। Is it clear everybody? Is it clear everybody? Yes और नो? ठीक है, ओके जी। एक छोटा सा पॉइंट मैं आपको दिखाता हूं जरा। अरे उठ निकल जा, अब हट जा भाई। आ, एक चीज, छोटी सी चीज दोस्तों। हाँ जी एवरीबॉडी प्लीज स्क्रीन देखिए, क्वेश्चन नंबर 62 एक बार बस देख लो जरा जल्दी से, एक मिनट और लगाऊंगा। Best barcode limited took a loan of rupees 5 lakh. पहली वाली एंट्री, दूसरी वाली एंट्री। पहली entry is bank to bank loan, दूसरी entry is debenture suspense to percentage debenture. पहली एंट्री, दूसरी एंट्री, मतलब ये 5 लाख वाली कौन सी एंट्री है, पहली वाली है दूसरी वाली है? पहली वाली, बोलो भाई पहली वाली। उसके बाद फॉर गिविंग रुपीज छह लाख नौ प-, अ, नौ percent debenture is collateral security, ये कौन सी वाली है, पहली वाली दूसरी वाली? बताओ बताओ, दूसरी वाली। पहले वाली एंट्री में कितने, कितने लाख लिखोगे? पहली वाली एंट्री में कितने लाख लिखोगे? नाइस। और दूसरी वाली एंट्री में, और दूसरी वाली एंट्री में 6 लाख। क्वेश्चन नंबर 64 देखो, ऑल इंडिया 2010 में आ रखा है। दूसरी वाली एंट्री देखो, ऑल इंडिया 2010 में आ रखा है। आपने लोन लिया है 3 लाख का, पहले वाले, पहले वाले, अ, वाली एंट्री में कितना लिखोगे? पहले वाली एंट्री में कितना लिखोगे बेटा? 3 lakh. The company issued 4009% debenture as collateral securities. दूसरी एंट्री में कितना अमाउंट लिखोगे? दूसरी एंट्री में कितना अमाउंट लिखोगे?
चार लाख रुपए, ठीक है? ओके, अब सुनो मेरी बात, क्या क्या इस चैप्टर में बचा हुआ है, ठीक है? Listen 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 everybody please, just last minute. यार एक तो इसमें बचा हुआ है इंटरेस्ट ऑन Debentures, और उसके साथ मुझे आपको टीडीएस का कॉन्सेप्ट भी समझाना है, टैक्स डिडक्टेड सोर्स क्या होता है। इसके अलावा एक इसमें राइट ऑफ की एंट्री बची है, ये है आपका दस मिनट का कॉन्सेप्ट, ये है आपके पांच मिनट का कॉन्सेप्ट, ठीक है जी। आपके ट्यूसडे को जो क्लास होगी, ट्यूसडे को जो क्लास है उसमें मैं आपको एनपीओ के छोटे वाले क्वेश्चन, याद है एनपीओ के छोटे क्वेश्चन बड़े क्वेश्चन हुआ करते थे, यस और नो? एनपीओ के छोटे क्वेश्चन बड़े क्वेश्चन हुआ करते थे, उसमें छोटे वाले क्वेश्चंस मैं सारे खत्म करवा दूंगा आपको। आपके आ, हम लोग जो हैं एनपीओ के छोटे वाले क्वेश्चंस हो जाएंगे। आप लोगों का काम है भाई टेलीग्राम से देखना है, प्रैक्टिस करना है, जो करना है करो। एनपीओ हम लोग स्टार्ट करेंगे ट्यूसडे आपकी अगली क्लास में, ठीक है। टेस्ट कौन से दिन है, बस एक आखिरी चीज बता दो, टेस्ट कौन से दिन है आपका, टेस्ट कौन से दिन है? वेंसडे को टेस्ट है, ठीक है। जरूर दीजिएगा टेस्ट बेटा, वेंसडे को टेस्ट है, ठीक है, जरूर दीजिएगा। अगर वेंसडे नहीं दे पा रहे तो थर्सडे भी दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। Thanks a lot दोस्तों, जय हिंद, take care, see you, bye everybody.